हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। आज हम बनाने वाले हैं मिक्सचर जो मार्केट में मिलता है, बिल्कुल मार्केट के जैसे बनाने वाले हैं, जैसे हलवाई बनाते हैं, जैसे हम लोग अपनी शॉप पे बनाते हैं ना, सेम टू सेम रेसिपी आपको घर पे बनाना बताऊंगा कि घर पे कैसे बनाते हैं। तो ये मैंने घर पे बनाया है और घर पे बनाना सिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए।
सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है उसको जरूर दबा दें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस हैं वो आपको मिलती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले हमें चाहिए दाल। तो दो तरह की दालें हमें चाहिए। यहाँ पे मैंने चने की दाल ली है और साबुत मसूर की दाल ली है। तो चने की दाल को आपने भिगा के रखना है सारी रात, एक रात आपने भिगा के रखना है, 5-6 घंटे के लिए आप भिगा सकते हो या फिर 2 घंटे के लिए गर्म पानी में भी भिगा सकते हो। तो भिगाने के बाद इसका जो पानी है वो निकाल लेना है और इसको छान लेना है। तो उसको एक प्लेट में कपड़ा लगाना है और कपड़े के ऊपर आपने इसको डाल देना है, ये देखिए, ताकि जो दाल का पानी है ये ऊपर ऊपर से सूख जाए, क्योंकि ये दाल बिल्कुल भीगा हुआ है और इसका ऊपर ऊपर का जो पानी है उसको सुखाना है हमें। तो इसको मैं सुखाने के लिए क्या करूँगा, अगर आपके पास टाइम है तो इसको आप रख सकते हो पंखे के नीचे, या फिर इस तरह से आप कपड़े से रगड़ के इसके दूसरे टिश्यू पेपर या कपड़े से रगड़ के इसका जो पानी है ऊपर ऊपर का सुखा सकते हो। तो मेरे पास टाइम है, मैं इसको 1-2 घंटे के लिए पंखे के नीचे रख देता हूँ। और यही प्रोसेस हमने मसूर की दाल के साथ भी करना है। इसको भी हमने कपड़े में डाल लेना है प्लेट में, और उसके बाद इसको पंखे के नीचे हमने रख देना है थोड़ी देर के लिए, मतलब जब तक कि हम बाकी सारी चीज़ें रेडी करेंगे। अब इसके बाद बाकी सारी चीज़ें भी तो बनानी है हमें, जब तक हम बाकी सारी चीज़ें बनाएंगे तब तक ये सारे जो इसका पानी है वो बिल्कुल सूख जाएगा ऊपर ऊपर का। तो अब हमें चाहिए besan. तो सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया है, उसमें 2-3 चम्मच besan डाला है, नमक और थोड़ी सी हल्दी पाउडर, और 1 चम्मच मैंने डाला है रिफाइंड ऑयल, तेल जो भी आप घर में यूज़ करते हो। और उसके बाद ये देखिए पानी डाल के एक डो, सॉफ्ट डो, बिल्कुल सॉफ्ट रेडी करना है। इसके लिए सॉफ्ट डो आपने बिल्कुल इसका रेडी कर लेना है आटे की तरह। इसके हम बनाएंगे जो मोटे वाले थोड़े से sev होते हैं वो हम बनाएंगे, और इसी तरह से हम बनाएंगे बारीक वाले sev. तो बारीक वाले sev भी हम बनाएंगे, उसके लिए मैं besan बाद में यूज़ करूँगा। और ये देखिए मेरे पास ये sev वाली मशीन है, तो इसको मैंने परचेज़ किया है ऑनलाइन। तो अगर आप ये मशीन परचेज़ करना चाहते हो तो आप ये भी कर सकते हो, ऑनलाइन मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आप वहाँ से जाके इसको परचेज़ कर सकते हो। तो इससे बहुत सारे डिज़ाइन के बनते हैं और बहुत सारी चीज़ें इससे बनाई जाती हैं। तो इससे मैं आज दो तरह की sev बनाने वाला हूँ। सबसे पहले हम बनाएंगे मोटे वाले। तो ये देखिए ये मोटे वाले की जाली है, तो ये वाला हम लगा देंगे, और इसके बाद हम जब दूसरा बनाएंगे तो उसमें बारीक वाले लगा देंगे। तो बस अब हमें क्या करना है, जो हमने besan रेडी किया है उसको हम इसके अंदर भरेंगे। इसको पहले हम टाइट कर देते हैं अच्छे से, और उसके बाद जो हमारा besan है उसको हम इसके अंदर फिल कर लेंगे।
तो देखिए बिल्कुल ये रेडी है। अब जो besan है इसके अंदर मैंने डाल दिया है, ये देखिए इसी तरह से। और थिकनेस आप besan की देख सकते हो, ऐसे ही थोड़ा सॉफ्ट besan होना चाहिए, आटे की तरह हार्ड ना हो। अगर हार्ड होगा तो आप दबाओगे उसको तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा, थोड़ा टाइट रहेगा तो जल्दी बहुत ज़्यादा जोर लगेगा और सही से निकलेगा नहीं। तो अब हमने क्या करना है, इसको मशीन में टाइट कर देना है और इसको हमें प्रेस करना है। जो ये देखिए ये बिल्कुल गन की तरह है ना, तो इसको प्रेस करना है तो ये निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए अभी इसके पास पहुंचा नहीं, अब मैं एक दो बार दबाता हूँ तो पहुंचेगा। ये देखिए इसी तरह से निकलना स्टार्ट हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, कढ़ाई रखना है, तेल गर्म करना है। जब तेल गर्म हो जाए अच्छे से, पूरा गर्म होना चाहिए तेल, तो बिल्कुल गर्म है तेल। अब इसमें हम डालना स्टार्ट कर देते हैं। इस तेल में सीधा हम इसको दबाते जाएंगे और ये हमारे जो मोटे वाले sev हैं वो हम इसी तरह से बना लेंगे। तो हलवाई कैसे बनाते हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हुआ है। वो वहाँ पे बड़ी वाली मशीन होती है तो हम लोग उससे बनाते हैं। ये मैंने होममेड मशीन के लिए लिया है, मतलब घर में बनाने के लिए ये मशीन परचेज़ किया है। तो ये देखिए इसी तरह से हम ऊपर से इसको प्रेस करते जाएंगे। जब तक इसके ऊपर झाग आ रहा है ना तब तक ये कच्चे हैं, और जो झाग आना इसके ऊपर से बंद हो जाए तो इसका मतलब ये पक चुके हैं। तो इसको ऊपर से प्रेस करते रहेंगे ताकि हम इसको पलटेंगे नहीं और ऊपर से ये अपने आप पक जाएगा। ये देखिए, तो देखिए बिल्कुल झाग कम हो चुका है, बिल्कुल बंद ही हो चुका है ऑलमोस्ट। तो अब ये बिल्कुल पक चुका है और गैस के फ्लेम को हाई पे रखना है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे। ये देखिए अब इसको किसी भी टिश्यू पेपर वगैरह पे सारी चीज़ें रखते जाए, बस एक एक टिश्यू पेपर पे रखते जाए और बाकी सारी चीज़ें भी हम इसी तरह से रेडी करते जाएंगे। तो देखिए अब हम बारीक वाले sev बनाते हैं, बारीक वाली जाली हम इसमें लगा देंगे। ये देखिए, और besan भी हमने उसी तरीके से रेडी कर लेना है। उसके बाद सीधा बारीक वाले भी हमने इसी तरह से बना लेने हैं। बारीक वाले sev की मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड की हुई है, हलवाई कैसे बनाते हैं या घर पर कैसे बनाना है, सेम टू सेम तरीका, वो सारा कुछ मैंने अपलोड किया हुआ है। तो आप वो भी वीडियो अगर आप चाहो तो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो। तो बस सेम इसी तरह से ये भी बिल्कुल ब्राउन हो जाए और झाग ख़त्म हो जाए तो निकाल लेना है। और अब हम बनाएंगे बूंदी। तो इसके लिए हमें एक कटोरी में besan डालना है। तो मैंने 3 चम्मच मोटे वाला besan यूज़ किया है, मोटा besan यूज़ करना। उसके बाद नमक डाल लेना है इसमें और थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर ऑप्शनल है, अगर आप लाल मिर्च ना डालना चाहे तो ना डालें। तो उसके बाद इसका एक बिल्कुल थिक बैटर रेडी करना है। पहले तो थिक बनाना है ताकि इसमें लम्स ना हो। उसके बाद इसमें और पानी डालना है, थोड़ा सा पतला करना है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ कितना थिक चाहिए आपको। तो देखिए इस तरह से हमने बना लेना है, बिल्कुल इसी तरह से आपने बिल्कुल विदाउट लम्स बनाना है। इसमें लम्स होंगे तो ये सही से बनेगा नहीं, तो ये मोटा वाला besan लोगे तो बिल्कुल सही बनेगा। और उसके बाद ये देखिए इसको हम 2 पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। और थिकनेस देखिए आपने इसी तरह से रखना है थिकनेस। और उसके बाद इसमें फूड कलर हम ऐड कर देंगे, जो भी कलर के आप बनाना चाहो वो बना सकते हो। मैंने एक में येलो कलर ऐड किया है और दूसरे वाले में मैंने ग्रीन कलर ऐड किया है। तो दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा बूंदी बनाने के लिए। तो बूंदी बनाने के लिए हमें सबसे पहले तेल चाहिए। तेल मैंने कढ़ाई पे ऑलरेडी वही वाला रखा हुआ है, तो उसी में हम बनाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अब ये देखिए तेल पूरा गर्म है, गरम गरम ही तेल चाहिए, अच्छे से गर्म होना चाहिए। उसके बाद ये देखिए मेरे पास बूंदी बनाने के लिए कोई छाननी नहीं है, तो मैं ये वाली जो छाननी घर में लोगों के होती है, सभी के घर में होती है, तो ये वाली यूज़ कर रहा हूँ। तो इसके ऊपर मैंने ये वाला डाल दिया है। और अगर आप छाननी है आपके पास बूंदी बनाने वाली तो वो आप बना सकते हो, या फिर आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में सारी चीज़ों का दिया हुआ है, जो भी आप लेना चाहो वहाँ से ले सकते हो, या फिर आप मार्केट से ला सकते हो। बहुत ईजी तरीके से बूंदी बन जाएगी आपकी। और उसके बाद ये जो बूंदी है वो बहुत ही बढ़िया बनती है और गोल गोल सारी। ये अगर आपके besan से गोल नहीं बन रही है तो समझ जाइए कि ये मोटा besan नहीं है, मोटे besan से गोल बनेगी और थिकनेस आप सही रखोगे तो बिल्कुल सही गोल गोल बूंदी बनेगी। तो इसी तरीके से आपने दोनों बूंदी रेडी कर लेना है। और जब ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाए, मतलब इसका कलर डार्क ना हो, बिल्कुल क्रिस्पी हो जाए, तो हम इसको निकाल लेंगे। एक टिश्यू पेपर पे निकालते जाइए, प्लेट में टिश्यू पेपर 2-4 लगा के रखिए और उस पर सारे निकालते जाइए। तो इसी तरह से हम येलो वाले भी रेडी कर लेंगे, यहाँ पे पीले, और इसी तरह से आप चाहो तो रेड वाला भी बना सकते हो, और भी जो भी कलर के आप बनाना चाहो बना सकते हो। मार्केट में देखा ये कितने सारे कलर का यूज़ किया जाता है। और इसी तरह से ये भी क्रिस्पी हो जाए तो निकाल लेना है। और गैस का जो फ्लेम है हाई पे रखना है, हाई पे रहेगा तो बिल्कुल सही तेल गर्म रहेगा। और उसके बाद हमारा जब तेल गर्म रहेगा तो ये पिचकेंगे नहीं, फूले फूले गोल गोल बूंदी बनेंगे हमारे। तो देखिए हमारे बूंदी जो है वो कितने बढ़िया बने हैं। अब इसको साइड में रखते हैं। अब बारी है दाल फ्राई करने की। तो दाल हमारे पानी सूख चुका होगा, तो सबसे पहले जो गैस का फ्लेम है हाई पे, और उसके बाद चना दाल को मैंने लिया है, इसमें थोड़ा सा डाल के देखा है कि तेल कितना गर्म है। तेल काफ़ी ज़्यादा गर्म है, तो एक छाननी इसमें बीच में रखें जिससे हम निकालते हैं, ताकि ये जो तेल है अगर मान लो कभी कभी ऊपर आने लग जाता है तो आप दाल को उठा लेना एक ही बार में, तो वो फिर बाहर नहीं आएगा। तो इसीलिए मैंने छाननी को बीच में रखा था, उसके ऊपर मैंने चना दाल डाल दिया है। और हाई फ्लेम पर रखना है गैस को, और बहुत ज़्यादा देर तक नहीं फ्राई करना। आपने तब तक फ्राई करना है जब ये साइड में सारे फ्राई होके ऊपर आने लग जाए, मतलब ये जब क्रिस्पी होते जा रहे हैं, फ्राई होते जा रहे हैं, तो ये ऊपर आने लग जाते हैं दाल। तो जब आपको लगे कि आधे से ज़्यादा दाल ऊपर आ चुके हैं तब आप इसको निकाल लें। ये देखिए अब ये आधे से ज़्यादा दाल ऊपर आ चुके हैं, तो मैं इनको निकाल रहा हूँ ऊपर ऊपर से। और नीचे वाले भी निकाल लेना है, क्योंकि नीचे वाले कुछ ऐसे दाल होते हैं जो ऊपर नहीं आते और लेकिन फ्राई हो चुके होते हैं। तो बस अब इसको निकाल के टिश्यू पेपर पर डालना है और सेम तरह से हम फ्राई करेंगे। अब हम अपने मसूर की दाल भी हमारी रेडी है, इसको भी थोड़ा सा डाल के चेक करते हैं कितना गर्म है तेल। थोड़ा सा कम गर्म लग रहा है मुझे, मैंने हाई फ्लेम पर कर दिया क्योंकि अभी लो फ्लेम पर किया हुआ था मैंने, और अब हाई फ्लेम पर कर दिया है। हाई फ्लेम पर इसको फ्राई करें, हाई फ्लेम से बहुत बढ़िया इसको फ्राई होता है और इसमें तेल नहीं भरेगा। सबसे इम्पॉर्टेंट बात, तो तेल बहुत ज़्यादा कभी कभी ऑयली बहुत ज़्यादा हो जाता है ना, तो इसमें तेल नहीं भरेगा, इसीलिए हाई फ्लेम पे इसको करना ज़रूरी है, तभी बढ़िया से हो पाते हैं। तो अब क्या करना है, जब तक ये भी ऊपर ना आ जाए तब तक फ्राई करना है, उसके बाद इसको निकाल लेना है। और हाँ, हाथ से आप चेक भी कर सकते हो कि ये क्रिस्पी हुए कि नहीं। ये देखिए, इसको दबा के चेक करो, बिल्कुल क्रिस्पी नमकीन की तरह लगेंगे ना, जैसे आप मार्केट में देखते हो उसी तरह बिल्कुल लगेगा सेम। तो समझ लीजिए बिल्कुल फ्राई है। अब इसको हम निकाल लेते हैं, सीधा पहले छाननी में रखेंगे और उसके बाद जब तेल निकल जाए तब हम इसको टिश्यू पेपर पर। अब मूँगफली पीनट यहाँ मैंने लिया है, और पीनट को मैंने छील लिया है और छिले हुए पीनट मिलते हैं, तो इसी तरह से आपने इसको भी थोड़ा कम फ्लेम पे, ये ज़्यादा फ्लेम पे नहीं रखना है, टेम्परेचर थोड़ा कम ही रखना है तेल का, और इसको भी इसी तरह से रोस्ट कर लेना है। इसको हमें ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है, इसके ऊपर आने तक का हमें वेट नहीं करना है, इसको हल्का रोस्ट करना है। ये देखिए जब इसका कलर चेंज होने लग जाता है ना थोड़ा सा, ऊपर ऊपर के छिलके, तब इसको निकाल लेना है। अब इसी तरह से हम ड्राई फ्रूट भी लो फ्लेम पे, ज़्यादा मैंने गैस तेज़ नहीं रखा हुआ है, ज़्यादा तेल गर्म नहीं है, तो इसी तरह से आपने हल्का सा जब ब्राउनिश आने लग जाए तब इसको निकाल लेना। देखिए काजू ब्राउन होने लग गए ना थोड़े थोड़े, इसी टाइम पे हम इसको निकाल लेंगे। यानी कि इसको थोड़ा थोड़ा रोस्ट करना है, जो ड्राई फ्रूट्स हैं इनको थोड़ा थोड़ा सा रोस्ट करना है बस। अब इसको निकाल लेते हैं। और ये जो सारे हैं हमारे मिक्सचर के आइटम सारे रेडी हैं। आप देखिए दाल दोनों तरह की, और उसके बाद मोटे वाले sev और पीनट, और ये देखिए कितने बढ़िया से बने सारे के सारे, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है, बूंदी भी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। तो टिश्यू पेपर में मैंने रखा हुआ था, सारा एक्स्ट्रा तेल निकल चुका है। और जो sev है हमारी ये भी बिल्कुल रेडी है, इसको मैंने तोड़ लिया है। इसमें से आधे खा चुके हैं सब लोग, इसीलिए मैंने इसको तोड़ा है। ये ऑलरेडी सब लोगों ने तोड़ दिया, तो मैंने क्या, अब एक थाली मैंने लिया है। अब क्या करेंगे, इसको हम सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ये देखिए ये मोटे वाले sev है, इनको तोड़ लेते हैं पहले। और इसको जितना बारीक आप तोड़ना चाहो उतना तोड़ सकते हो, या मोटे रखना चाहो तो मोटे रख सकते हो, जो भी आप साइज़ पसंद करते हो उस साइज़ से आप इसको रख सकते हो। और बारीक वाले sev भी इसमें हम मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपने दालें, जो भी दाल आप इसमें मूंग की दाल भी ऐड कर सकते हो। मैंने मूंग का दाल फ्राई किया था लेकिन मैं आपको दिखा नहीं पाया, लेकिन मूंग का दाल मैं ऐड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि पहले ही खा के लोगों ने ख़त्म कर दिया मेरे घर वालों ने। और उसके बाद ये देखिए बूंदी ऐड कर देंगे, पीनट, और उसके बाद इसमें हम ड्राई फ्रूट वगैरह जो भी हमने फ्राई किया था सारी चीज़ें धीरे धीरे करके ऐड कर देंगे। ये देखिए मैं आपको ऐड करते हुए दिखा रहा हूँ, लेकिन आपने एक ही बार में मिक्स कर देना है बस। तो बस क्या करना है, अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, पहले तो आप इसके लिए मसाले ज़रूरी है, क्यों मसाले भी चाहिए ना इसको और उसमें डालने के लिए। और इसमें आप कौन कौन से मसाले जो भी फ्लेवर के आप बनाना चाहो, जैसे खट्टा मीठा वाला भी मिलता है ना, वो भी फ्लेवर के आप बना सकते हो, या फिर ओनली स्पाइसी आप बना सकते हो, या फिर ओनली सॉल्टी आप कर सकते हो। इसमें सिर्फ नमक डाल दोगे तो ओनली सॉल्टी हो जाएगा। और जो भी मतलब फ्लेवर आप बनाना चाहते हो उस टाइप से आप फ्लेवर इसमें ऐड कर सकते हो। लेकिन मैं जो बनाऊंगा ना वो इसको अच्छे से पहले मिक्स करने के बाद मैं इसमें बनाऊंगा खट्टा फ्लेवर भी हो, मीठा तो नहीं मैं डालूंगा, मीठा मुझे नहीं पसंद है, और इसमें स्पाइसीनेस भी अच्छे से हो। तो देखिए मैंने एक कटोरी लिया है, उसमें मैंने काला नमक डाला है और उसके बाद मैंने देगी मिर्च डाला है, आधा छोटी चम्मच काला नमक डाला था। और उसके बाद चाट मसाला एक चम्मच मैं डाल रहा हूँ, और यहाँ पे जलजीरा पाउडर भी मैं ऐड कर रहा हूँ इसमें। और उसके बाद थोड़ा सा जीरा पाउडर मैंने इसमें ऐड किया है। बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद जो आपके मसाले हैं बिल्कुल रेडी है। अगर आप थोड़ा सा मीठा भी खाना चाहते हो इसमें तो आप एक चम्मच शुगर का पाउडर, चीनी का पाउडर भी आप इसमें 1-2 चम्मच जो भी है जितना मीठा आपको पसंद हो उस हिसाब से डाल सकते हो। तो बस अब मसाले ऊपर ऊपर से इसको छिड़क देना है और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद इसका टेस्ट चेक करके देखना है, अगर मसाले कम लग रहे हैं तो और मसाले डाल लो, ज़रूरी नहीं है जितना मैंने बनाया है वो सारा उठा के डाल देना, नहीं, ये पहले आपने चेक करना है, टेस्ट के अकॉर्डिंग आपने डालना है कि कितना डालना है, उस हिसाब से आप खुद देख लेना कितना नमकीन, कितना आपको मीठा, कितना कैसा पसंद है, उस हिसाब से आप बना सकते हो। तो thank you so much guys, आप लोगों ने वीडियो देखा और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank you.
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट में जरूर बताइए। और हाँ, ऐसे ही अगर और हलवाई वाली रेसिपीज अगर आप देखना चाहते हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है वो जरूर दबा दें ताकि आपको हमारी जो आने वाली वीडियोज है वो आपको मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।